रादे रादे जैश्री कृष्णा मैं हूँ पृती माहेश्वरी और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और देखे आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा बहुत ही खुबसूरा सा एक थालपोस्ट टेबल टोप और एज़ बोल डेकोर concept हो जो दिधायन आपके साथ चियर-करने वाली इस यह बहुत ही प्याल आपके साथ बहुत ही खुबसूरत सा 3D एफेक्ट देने वाला फ्लावर पैटन का एकशिली 3D फ्लावर पैटन का क्योंकि यह फ्लावर है यह 3D लुक देते हैं बेहरी कुश्य धी खुबसूरत है तो इनका ये जो है थाल पोस है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं और मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा और अगर आपको ये डिजाइन अच्छा लगे तो मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बताना कि आपको किस किस को ये डिजाइन पसंद आय और उसके साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर करें ताकि जब मैं कोई नई वीडियो प्रोट करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें और ये जो थाल पोस है ये बेहत ही खुबसरत बहुत ही प्यारा है ये देखे ये बहुत प्यारा और ये बेक्ग्राउंड में भी बहुत ही खुबसूरत लगने वाला है और उस चीज़ की खुबसूरती को बढ़ाने वाला है और मैं आपके साथ आगने वाली वीडियो में जरूर शेयर करूंगी कि एज़ बेक्ग्राउंड में इसको हम किस तरह से ये यूज कर सकते हैं और इन चीज़ों की खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं तो प्लीज चैनल पर बने रहें इस थार पोस को देखे बनाने के लिए जो है मैंने सिर्फ इसके उपर फ्लावर इसका बोडर और ये जो पत्तिया है ये बनाकर आपको इस वीडियो में दिखाई है और इसका जो बे आपको मैं त्विडो आपको टिया बैस के बना कर के करें तो बेस आसे बनाकर क्मप्लीट कर सकते हैं और ये जो बेस है जो यह बाकी का डिजाइन है वो मैंने आज की वीडियो में आपके साथ शियर करा है तो चलिए अब हम देखते हैं कि इस थालपोस का बॉर्डर यह फ्लावर और यह डंडी और पत्ती हमें कैसे बना कर कम्प्लीट करनी है और यह खुब सूरसता थालपोस हमें कैसे बना कर कम्प सबसे बनाने के लिए यहां पर देखें के अब आप जब कि यहां पर आफ जो हैं थालपोस का यह बॉर्डर बनाकर कम्प्लीट करेंगे सबसे पहले तो बॉटर बनाने के लिए यहाँ पर देखे आप कहीं से भी जो है इसका बॉटर बनाना शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर देखे कोर्णर पर जहाँ पर भी आप इसको connect करेंगे या यह जो हमने base बनाकर complete करा था जहाँ पर हमने इसको खतम किया था वहीं से जो है हम इसको शुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर देखे धागे को लेंगे और corner पर यहाँ पर इसके अंदर तीन बार पफ बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन बार पफ बनाने के बाद जो हमारा आगे वाला पफ होगा उसकी जो यह chain होगी corner होगा यह वाला यहाँ पर भी हम एक बार और पफ बनाएंगे यानि हमें दो पफ बनाने हैं एक इस chain में और एक next वाले पफ की chain में तो एक, दो, तीन, तो यह देखे हैं यह हमारे जो हैं दो पफ हो गए हैं किए इस निकालेंगे होग करेंगे होग करेंगे ओर दो, दो से एक करेंगे और अब यहां पर हम तेन की chain लेंगे एक, दो, तीन, तीन की chain लेने के बाद जो दूसरा पफ हमने बनाया था वहीं पर हम एक बाद सिंगलquisशे Guinness से इसको connect करेंगे तो यह इस तरह से जो है इसके border का first part बनेगा तो यहां पर देगे connect करने के बाद यहां पर फिर से हम धागे को लेंगे और जहां पर हमने connect किया है वहीं पर एक puff निकालेंगे एक दो तीन और दूसरा puff हम दूसरे corner पर बनाएंगे एक दो तीन तो यह दो puff हो गए हमें दो दो puff को जो है लेते भी इसका border बनाना है धागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंगे धागे को pick करेंगे दो दो से एक करेंगे एक दो तीन तीन की chain लेंगे और जहां पर हमने second वाला puff बनाया है वहीं पर single की रोशिये से connect करेंगे और यहां पर देखें फिर से connect करने के बाद धागे को लेंगे और जहां पर connect किया है वहीं पर एक बार और बनाएंगे puff एक दो तीन एक puff हो गया अब दूसरा puff जो है हम अपनी कली के दूसरे सिरे पर बनाएंगे एक दो तीन दो puff हो गए धागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंगे धागे को पिक करेंगे दो दो से एक करेंगे एक दो तीन की chain लेंगे और जहां पर हमने second वाला puff बनाया है वहीं पर single की रोशिये से connect कर देंगे तो ये कुछ ही इस तरह से जो है इसका उपर से ये border बनकर complete होगा एक बार ओर देखिए जहां पर देखिए हमने इसको connect किया है वहीं पर एक puff बनाएंगे एक दो तीन और दूसरे वाला puff हम इस corner बनाएंगे कली के एक दो तीन यानि दो दो puff को लेते वे हमें जो है इस border के first part को complete करना है धागे को hold करेंगे और ये जो दो puff हैं इन में से सब में से निकाल देंगे hold करेंगे धागे को देखे पिक करेंगे दो दो से एक करेंगे एक दो तीन की chain लेंगे और जहां पर हम second वाला puff बनाते हैं वहीं पर single की रोशिय से connect करेंगे और फिर जो है इसी process को follow करते हुए जैसे हमने अभी तक बनाया है ऐसे ही बनाते हुए जो है हमने इस border का first part जो है बनाकर complete करेंगे तो यहाँ पर देखे हमारा first border जो है बनकर complete हो चुका है और आप जब इस border को बनाएंगे तो पहले सारे में इसी border को बना ले मैंने जो है पहले ये white border बना लिया था उसके बाद मैंने ये उपर से अलग-अलग color के बनाए हैं pink और sky blue तो first border तो आप पूरा एक साथ ही बना ले और उसके बाद जो भी color आप इसके अंदर use करना चाहते हैं फूलों के लिए तो आप उसको फिर आपको अलग-अलग से लेना होगा और इसको बनाने के लिए देखे ये जो हमने तीन तीन की chain ली है puff को बनाते हुए यहां पर हम इसको जो है सबसे पहले connect करेंगे इस border के second part को बनाने के लिए और अब इस chain के अंदर जो है हम तीन बार puff बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन बार puff बनाने के बाद धागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंवे धागे को pick करेंगे दो, दो से एक करेंगे, एक, दो, तीन की chain लेंगे और तीन की chain लेने के बाद ये जो chain है यहीं पर single किरोशिय से इसको connect करेंगे उसके बाद दुबारा से हमें तीन की चेन लेनी है एक, दो, तीन और तीन की चेन लेने के बाद जो हमारी next चेन होगी आगे की जो हमने तीन-तीन की चेन बनाई दी first border में तो जो आगे वाली चेन होगी वहीं पर जो है हम इसको single के रोशिय से पहले connect करेंगे और connect करने के बाद यहां पर दुबारा से फिर से एक puff बनाएंगे एक, दो, तीन तीन बार puff बनाने के बाद देखे दागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंवे दागे को pick करेंगे दो, दो से एक करेंगे एक, दो, तीन की चेन बनाएंगे और तीन की चेन बनाने के बाद जहां पर हम फफ बनाते हैं जिस चेन में वही पर सबसे पहले तो सिंगल की रोशिय से इसको connect करेंगे तो ये कुछ इस तरह से बनकर complete होगा उसके बाद दुबारा से हमें एक, दो, तीन की चेन लेनी है और तीन की चेन लेने के बाद जो आगे वाली हमारी ये तीन की चेन होगी जो हम फफ बोर्डर में बनाते हैं वहाँ पर हमें इसको सिंगल की रोशिय से पहले connect करना है और connect करने के बाद वापिस हमें इसी तरहीके को फोलो करते भी देखे एक, दो, तीन धागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंगे धागे को pick करेंगे दो, दो से एक करेंगे एक, दो, तीन की चेन बनाएंगे और जहां पर ये हम पहल बनाते हैं वहीं पर एक बार सिंगल की रोशिय से connect करेंगे उसके बाद एक, दो, तीन की चेन बनाएंगे और आगे वाली चेन में इसी तरीके से जैसे हमने अभी तक बनाया है एक, दो, तीन, धागे को hold करेंगे सब में से निकालेंगे hold करेंगे धागे को pick करेंगे दो, दो से एक करेंगे एक, दो, तीन की चेन लेंगे और तीन की चेन लेने के बाद जहां पर हम इसको देखे बनाते हैं वहीं पर जो है हम इसको सिंगल की रोशिय से कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद एक, दो, तीन की चेन लेंगे और आगे वाली chain में इसी तरीके से इस process को follow करते वे जो हैं हमें इसका border बना कर complete करना है और ये देखे ये अपने आप में ही कितना खुबसूरत लगता है अगर आप इसको base को simple भी रखते हैं तो भी ये base आपका सिर्फ border की वज़ा से भी बहुत ही खुबसूरत लगता है तो इसी तरह से बनाते वे जो हैं हमें इसके border को complete करना है तो जैसा मैंने आपको कहां यहाँ पर मैंने दो color का देखे यूज किया है sky blue और एक baby pink आप चाहें जो भी color इसके अंदर यूज कर सकते हैं अपने हिसाब से तो इसी तरह बनाते वे हमें इस border को जो है complete करना है और आपको यह border कैसा लगा मुझे comment box में जरूर बताना और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को like करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले हमारे थाल पोस का जो border है वो बनकर complete हो चुका है और जो आपको अभी कुछ इस तरह स करने हैं सबसे पहले तो यह फ्लावर हमें कैसे बनाने हैं चली अब हम यह देखते हैं तो इस फ्लावर को बनाने के लिए सबसे पहले हम इस फ्लावर का जो हमने बीच में यह वाइट वाला फ्लावर जो है बनाकर complete करा है पहले हम इसको बनाएंगे तो यहां पर देखिए कि इसन छहज़ा है में और तीन चेन बनाने के बाद लख कि जैसे हमने साफ के इनुदर पुफ भूफ celebrate कम्प्लीट करनी है। तो देगे धागे में रगी होफ तरह निकालற मनें में हैं से ओंड्य और होफ दखार को अधाया यहां पर 1,2,3 चेन लेंगे और जहां पर हमने यह पफ बनाया है वहीं पर फ्लावर से इसको कनेक करेंगे तो यहां पर देखे इस फ्लावर की हमारी पत्ती बनकर कमप्लीट होती है और इसी तरह बनाते ह। 5 पतिय बनानी है जिसको मिलाकर यह फ्रावर बनकर कंप्लीट होगा पुझार्रक्रहें में यहां पर इम यह पर तीन की चेंड लेंगे एक दो तेन और तीन की चेंड लेने के बाद धागे को लेंगे और यहाँ पर दुबारा से जो है इसी तरह से तीन बार निकाल कर पफ बनाएंगे एक, दो, तीन और धागे को होल्ड करेंगे, सब में से निकालेंगे, होल्ड करेंवे धागे को पिक करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, वापिस यहाँ पर एक, दो, तीन की चेन लेंगे और जहां पर हमने यह पफ बनाया है वहीं पर सिंगल की रोशिये से इसको connect करेंगे तो यह हमारी दूसरी पत्ती बनकर complete हुई है उसके बाद दुबारा से देखें तरीका यही रहेगा एक, दो, तीन की chain बनाएंगे और दुबारा से इसी hole के अंदर एक, दो, तीन, इस तरह से तीन बार निकाल कर पफ बनाएंगे धागे को hold करेंगे, समय से निकालेंगे, hold करेंगे, दो, दो से एक करेंगे, एक, दो, तीन की chain बनाएंगे और जहां पर हम यह पफ बनाते हैं, वहीं पर single crochet से इसको connect करेंगे, तो यहां पर देखेंगे, इस तरह से हमारी तीन पत्या बनकर complete हुई है, और अभी हमें इसके अंदर दो पत्या इसी तरह से और बनानी है, तो यह पांच पत्यों का जो है, इस तरह से फूल बनकर complete होग और यह जो बीच का धागा है, इसको हम थोड़ा सा खीज देंगे, तो यह जो है, इसके बीच का जो गैप है, वो खतम हो जाएगा, और यह perfect flower बनकर हमारा complete हो जाएगा, और अब हमें बनाना है इसके बाहर का यह वाला flower, इस flower को बनाने के लिए यहां पर देखें, जैसे हम पहले करा था, देखें, पहले हमें बीच का एक होल बना कर complete करना है, तो देखें किरोशिय को जब हम इस तरह से round मोडेंगे, तो यहां पर यह इस तरह से देखें, एक circle बनता है, और circle के बनने के बाद यहां पर हम इसको अंदर से निकालेंगे, और एक की chain लेंगे, एक की chain एक, दो, तीन, तीनों में से एक साथ निकाल देंगे, तो यह half double किरोशिया कहलाता है, और हमारा यह जो है, यह जो पत्ती हमारी बनकर complete हुई है, यह पत्ती हमारी दो chain के अंदर बनती है, इसलिए हम यहां पर जो है, बीस बार half double किरोशिया बनाएंगे, क्योंकि देखें, हमने इस flower के अंदर total एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, पांच पांच पत्तियां बनाई है, तो इस flower के जो यह पत्ती है, इसको बनाने के लिए हमारी दो chain यहां पर यूज होती है, तो यहां पर इसलिए हम यहां पर देखें, इस तरह से धागे को लेंगे, और यहां हाफ डबल किरोशिया बनाएंगे, तो इस circle के अंदर हमें 20 बार हाफ डबल किरोशिया बनाना है, तो यहां पर देखें, हमारी अब 2 बार बनाया है, तो एक chain बनकर बीच में आई है, इस तरह से, इसलिए हमें 20 बार बनाना है, तो यह दो हो गई, तो देखें, धागे को ल देखें, तो देखें, फिर से एक बार धागे को लेंगे, और होल के अंदर से इस तरह से निकालेंगे, और तीनों में से एक साथ निकाल देगे, तो यह हाफ डबल किरोशिया कहलाता है, तो इसी तरह से बनाते में जो है, आप अपने इस फर्स राउंड को बनाकर complete करें, तो यहाँ पर देखें, हमने बीज बार हाफ डबल किरोशिया बनाकर अपने सरकल को complete कर लिया है, और यह जो धागा है पीछे की तरफ, इसको हम थोड़ा सा खीज देंगे, तो यह गैप देखें, इस तरह से भर जाएगा, और उसके बाद आगे वाली जो हमारी फर्स चेन है, यह वाली यह देखें, जो इस तरह की हमारी चेन बनी है, इसके अंदर हमें अपना काम करना है, यह बीज हमने इसलिए बनाई है, क्योंकि जब हम बीज बार हाफ डबल किरोशिया बनाएंगे, तो दस बार हमारी इस तरह से बीच में चेन आएगी, और दो चेन हमारी ए सबसे पहले हम कनेक करेंगे, तो देखें, कनेक करने के बाद यहाँ पर आप हमें यह जो फ्लावर है, बड़ा बनाना है, और अगर आप छोटा बना रहे हैं, तो आप चेन कम भी ले सकते हैं, और इस से ज़्यादा बड़ा बना रहे हैं, तो आप ज़्यादा भी ले सकते तो देखे धागे को लेंगे और जैसा मैंने आपको कहा कि इस चेन के अंदर ही हमें अपना ये वर्क करना है तो देखे धागे को लेंगे और पांच बार धागे को निकालेंगे एक और इसको थोड़ा बड़ा करेंगे यहाँ पर इस तरह से हाथ को तंग नहीं रखेंगे थ ठोड़ा लंबा करके इसको निकालेंगे, जितना हम इसको बड़ा बनाएंगे, उतनी बड़ी यह पत्ती बनेगी, तो पांच बार हमें निकालना है, दो, तीन, चार, पांच, तो पांच बार हमने एक चेन में निकाला है, और पांच बार अब देखे, इस चेन के अंदर हमन एक दो तीन चार पांच तोटल दस नास के प्वोस न teक्वशना की समें को है। यहां पर इस स्मय हमारे पास यह जो है जो है गाल कर अनुद केंसट लेकिन हम niż वानगी निकालब्ली कुणि- इस इतनी में कलाकर आसम आजा लगा जे जो हूं पांच बार जो है हमें बीच में से गैप करते वे इसको धागे को निकालना है तो देखें कि रोशिय में से दो दो या तीन तीन चेन हम पीक करेंगे इस तरह से बीच में इस तरह से निकालेंगे हमने दो या तीन जो है अपनी यहाँ पर छोड़ दी है यानि हमारे बस दस हैं तो पांच बार हमें इस तरह से निकालना है तो आप दो दो जो है हमारे इस तरह की लाइन है उसको निकालते वे धागे को इस तरह से लें और उसके बाद यहाँ पर देखे slim stitch से हम इसको cover करेंगे उसके बाद फिर हम यहाँ पर 2-3 धागों में से निकाल देंगे फिर इसको उपर की तरफ से यह देखे single किरोशिय से इसको connect करेंगे उसके बाद थोड़े थोड़े gap पे हमें इस किरोशिय में से जो है इस धागे को निकालना है तो यह देखे हमें टोटल पांच पार निकालना है तो अवा अंदाजे से भी निकाल सकते हैं इस तरह से निकालेंगे और यहाँ पर इस तरह से slim stitch से इसको cover करते जाएंगे और उसके बाद फिर हम यहाँ पर gap लेते वे निकालेंगे Slim Stitch से cover कर देंगे हमारा चार बार निकल चुका है अब last हमारा बचा है तो हम यहाँ पर सब में से निकाल देंगे और Slim Stitch से इसको इस तरह से cover कर देंगे तो यह हमारी देखे एक पत्ती बनकर complete हो गई है और अब यह जो हमने Slim Stitch से connect किया है तो यहाँ पर जो यह chain है हमारी Slim Stitch वाली यहाँ पर हम दुबारा से देखे धागे को लेंगे और उपर की तरफ हाफ डबल किरोशिया बनाएंगे अब जहाँ पर दूसरा हमारा Slim Stitch है वहाँ पर दुबारा से हम लेंगे और इस तरह से 3 है तीनों में से निकाल देंगे तो यह हमारा हाफ डबल किरोशिया क्यलाता है फिर आगे वाली जो हमारी Slim Stitch है वहाँ पर लेंगे तीन, तीनों में से निकाल देंगे और अब हमारा last वाला है जो हमने यहाँ पर बनाया है तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाते वे कवर करेंगे तो यह जो पत्ती है इसके उपर इस तरह से एक बॉर्डर बनकर कम्प्लीट होगा जो दिखने में बहुत ही सुन्दर लगता है जहाँ पर हमने सेकंड वाली चेन में यह बनाई थी यह वाली पफ बनाया था वहीं पर हम इसको सिंगल क्रोशिय से कनेक करेंगे तो कनेक करने के बाद यह देखिए हमारी स्पूल की पहली पत्ती जो है बनकर कम्प्लीट हो चुकी है और इसके बाद यहाँ पर देखिए अब आगे वाली जो हमारी चेन है यह आपको नजर आ रही होगी यहाँ पर हम सबसे पहले तो सिंगल क्रोशिय से इसको कनेक करेंगे कनेक करने के बाद वापिस यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यह पांच बार हम एक चेन के आगे ज기에 उतना हो सकता है यहाँ जो छे चेन हमने भडाबर तक हम इसको लेकर आना है दो, तीन, चार, और ये पांच तो पांच बार हमें एक चेन के अंदर बनाना है और उसके बाद जो हमारा दूसरे वाली चेन है हमारी यहाँ पर उसके अंदर हम पांच बार निकालेंगे एक, दो, तीन, चार, और ये पांच तो यह हमारे पास टोटल दस हो जाती है और इसके बाद हमें क्या करना है जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है पांच बार हमें इन दस जो हमारी हमने पफ बनाए है तो इसके अंदर से हमें थोड़े थोड़े gap पे धागे को निकालना है तो देखे किरोशियें के अंदर धागे को लेंगे और थोड़े gap पे यानि दो या तीन धागों के अंदर से इसको gap करते वे निकालेंगे इस तरह से और उसके बाद slim stitch से इसको उपर secure भी करते जाएंगे उसके बाद वापिस यहाँ पर दो या तीन धागों में से निकालेंगे और slim stitch से इसको secure करेंगे यह तीन यहाँ पर इसको secure करेंगे चार secure करेंगे और अब यह last बचे हैं सब में से निकाल देंगे और इसको यहीं पे सिक्यूर कर देंगे तो यह हमारा इस तरह की एक पत्ती बनाकर कंप्लीट होती है उसके बाद जहां पर भी हम सिक्यूर करते हैं वहां पर एक चेन आएगी वहां पर हम देखे धागे को लेंगे और उपर की तरफ से भी हाफ डबल किरोशिया बनाते वे जाएंगे उसके बाद देखे आगे वाला जो हमारा यहां पर इस स्लिम स्टीच बनाया था वहां पर हाफ डबल किरोशिया बनाएंगे उसके बाद आगे वाले में इसी तरह से half double की रोशिया और अब हमारा last है यहाँ पर भी हम इस तरह से half double की रोशिया बनाएंगे तो यह हमारी पत्ती जो है इस तरह से बनकर complete होती है उसके बाद यहाँ पर हम वापिस 6 chain लेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 6 chain लेने के बाद जो दूसरा वाला puff हम जिस chain में बनाते हैं वहीं पर single की रोशिया से इसको connect करेंगे और connect करने के बाद आगे वाली chain जो हमारी होगी उसके अंदर हम single की रोशिया से connect करेंगे और वापिस 6 chain बनाएंगे और छे चेन बनाने के बाद दो चेन के अंदर इसी तरह से जो है हमें पतिया बनानी है जैसे हमने ये दो पतिया बनाई है और हमें टोटल जो है यहाँ पर पांच पतिया बनाकर कम्प्लीट करनी है तो इसी तरह से बनाते वे जो है आप अपने इस फ्लावर को बनाकर कम्प् ताकि आपको समझने में कोई भी दिक्कत ना हो और यहां पर देखें इसको बनाने के बाद हमें यहां पर क्या करना है और जैसा मैंने आपको कहाता ही जो धागा है इसको जब आप खीज देंगे तो इसका जो बीच का गैप है वो बंद हो जाता है अब यह जो वाइट वाला फ्लावर है हमारा अब हमें इसको इसके अंदर फिक्स करना है तो देखें दोनो धागे एक तरफ हैं तो हम क्या अब हमें क्या करना है इस फ्लावर के बिल्कुल सेंटर में इस तरह से रखना है और यहां किरोशिये से देखें इस दागे को नीचे की तरफ ले आएंगे दूसरी तरफ से भी धागे को इस तरह से नीचे ले आएंगे और जब यह धागे हमारे इस तरह से नीचे की तरफ आ जाएगा तो आपस में हम इन दोनों धागों को बीच में बांध कर फिक्स कर देंगे तो ये देखें दोनों धागे हैं इन दोनों धागों को यहाँ पर नीचे की तरफ अच्छे से बांध देंगे तो ये जो हमारा वाइट फ्लावर है वो इसके जो है सेंटर में बिल्कुल इस तरह से देखें फिक्स हो जाएगा तो ये इस तरह से बन कर जो है complete हो चुका है और इस फ्लावर को अब इस थालपोस के अंदर लगाने से पहले हमें इसकी फ्लावर की डंडी और पत्याँ बनाकर complete करनी होगी तो हम इस फ्लावर को रख देते हैं एक साइट तो अब डंडी बनाने के लिए यहाँ पर देखें मैं नीचे से जो है 6 लाइन में इसको लूँगी तो नीचे से जब हम देखें काउंट करना शुरू करेंगे तो यह पहले वाला हमारा पाफ है कली है यहाँ पर उसके उपर 2, 3, 4, 5 और यह 6 यानि 6 रोका जो बिलकुल हमार इस ज्थिंटर में लेना है तो यहाँ पर देखें। बिलकुल सेंटर के अंदर हम यहाँ सबसे पहले पीक करेंगे इसकी माइनके लिया है। बाकि आप जो है 스타 जो है फ्लावर रह रह इस में काउंट कर सकते हैं कि आपको यह जो है कहां से बनानी शूरू करनी है आप अप चरषर्ण कोते हैं और यहीं तो इसको बना सकते हैं तो मैं यहां पर six ऐहां पर इसको बनाना शुरूर कर हुद एके मैं बिलकू सेंटर में इसके लिया और सेंटर में लेने के बाद हम सबसे पहले ठो यहां पर विक्राइब को यहां पर देखे add करेंगे add करने के बाद यहां पर आम मैं 17 चेन बनाकर complete करूंगी बाकी आप measurement भी ले सकते हैं जब आप बनाते जाएं चेन और उसको नापते जाएं कि आपको कितनी बड़ी चेन चाहिए तो देखे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आज, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, तो ये मैंने जो है सत्रा चेन ली है और ये सत्रा चेन देखें मेरी बिल्कुल परफेक्ट है और अगर आपको लगे छोटी है तो आप यहाँ पर मेजर करते एक, दो, चेन और बना ले तो इस तरह से हमें जो है इसका मेजरमेंट करना है और जो हमारे नीचे का सबसे पहले वाला पफ होगा यहाँ पर देखें जो सबसे नीचे का पहले वाला पफ होगा वहाँ पर जो है हम इसको इस तरह से देखें पिक करेंगे और यहाँ पर सिं पत्ति तो पत्ति बनाने के लिए यहां पर संद आपने के से और यहां पर सकते हैं यहां पर साथ साथ, साथ लिएक संद देखे है तो साथ उसन देखे हम दागे को लेंगे और जितनी भी हमारी है यहां गां ग्लीन कौ सफ़की topping में flare पिक करना है, इस तरह से chain को पिक करेंगे, ढागे को निकालेंगे, और जैसे हमने half double किरोशिया बनाई था, देखिए, तीन है, तीनों में से निकाल देंगे, उसे बाद next chain को पिक करेंगे, तो देखिए, इस chain में उमने ऊपाइब यहा旁ने हमारी next chain है, यह वाली यहां से धागे को निकालेंगे तीन, तीनों में से निकाल देंगे उसके बाद थार्ड चेन को पिक करेंगे और उसके बाद इसी तरह से हाफ डबल किरोशिया बनाएंगे फिर हम 4th वाली chain को फिक करेंगे इस तरह से किरोशी में से निकालेंगे और इस तरह से बनाकर हम इसको complete करेंगे तो पूरी इस साथ की साथ chain में हमें इस तरह से 1 रण में हाफ डबल बनाई इसके अंदर साथ चेन बनाने के बाद यहां पर देगे दागे को लेंगे जितनी भी हमारी यह चेन है इनको हमें पिक करना है तो यहां पर देगे यह फर्स चेन है हमारी यह वाली इसको यहां पर देगे दागे को निकालेंगे तीन है तीनों में से एक साथ निकाल द हम एसे कि रोशिय सकुछ को निकालेंगे और Dہागे को निकालेंगे तो हमें कुछ नहीं करना है इन साथ की साथ चेंट में इसी तरह से जो है हाफ डबल किरोशिया बनाते वे हमें इसको complete करना है तो एक side हमारी देखिए इस तरह से हाफ डबल किरोशिया बन गया अब पत्ती की shape देने के लिए हम क्या करेंगे इसको दुबारा इस तरफ यानि अभी तो हमने chain के इस तरफ ये हाफ डबल किरोशिया बनाया है अब हमें इस तरफ भी जो है हाफ डबल किरोशिया बनाना है तो देखिए इस तरह से turn लेंगे और जहां पर हमने last वाला हाफ डबल किरोशिया बनाये नीचे वाली chain में वहीं पर एक बार और बनाएंगे और उसके बाद हर chain के अंदर जैसे हमने उपर से start किया था अब हमें नीचे की तरफ से उपर आना है तो हर chain के अंदर देखे pick करते वे इस तरह से हाफ डबल किरोशिया बनाते जाना है तो यहाँ पर देखिए हमारी सारी chain में इस तरह से half double कि रोशिया बन गए अब ये last की chain है यहाँ पर हम इस तरह से half double कि रोशिया बनाएंगे तो यह जो है हमारी एक पत्ती बनकर इस तरह से complete हो जाती है तो देखे इसको बनाने के बाद यहाँ पर देखे कि प्रति को इसके अंदर कनेक्ट करना है तो यहां से जब हम कनेक्ट करेंगे तो देखिए हमारी जो चेन आएगी वो आएगी फर्स सेकिंड थर्ड फॉर्ट यानि फूर्थ वाली रो कि अंदर हमने डंडी बनानी शुरू करी थी और फॉर्थ वाली चेन की जो कोणा है यह सबी और हैं ँप्ति यहां से आरेंगे हुआँ है कि एसंगल क्य्यों से यहां पर हम इसको कनेक्ट कर तो यह पत्ति हमारी साइड में इस तार से कनेक्ट हो जाएगी बाकि आपको अपनी पसंद के थोड़ी और उपर करनी है या आगे पीछे करनी है पती तो आप अरेंज कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा यह वर्क खतम होता है तो यहाँ पर देगे हमारी एक पती जो है बनकर कम्प्लीट हो चुकी है बाद में यह धागे हम नीचे की तरफ एडजस्ट कर देंगे आप हमें बनानी है इसकी दूसरी पती तो दूसरी पती बनाने के लिए भी यहाँ पर जहाँ पर हमने देगे डंडी को कनेक किया था नीचे की तरफ वहीं पर दूसरी साइड में हम दुबारा से इस तरह से सबसे पहले तो अपने green color के work को यहाँ पर add करेंगे add करने के बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 साथ chain लेंगे और जैसे हमने यह वाली पत्ती बनाई है same ऐसे ही हम इस पत्ती को भी बना कर complete करेंगे और इस तरह से भी जो है fourth row के अंदर इस तरह से last के अंदर पीक करते होए यहाँ पर last में single किरोशिय से इसको यहाँ पर complete कर देंगे और यहाँ पर connect करने के बाद complete कर देंगे तो इस तरह से हमारी दोनों पत्तियां इसमें बनकर complete हो जाएंगी तो देखे, फ्लावर को लेंगे और उसके बाद जो है, इस तरह से रखते हैं डंडी के साथ हम इसको अड़्जेस्ट करना है, और इसको रखने के बाद, अब हम क्या करेंगे, सुई से जो है, इसका हम इस तरह का बीच का सेंटर बना कर कम्प्लीट करेंगे, चाहे तो आप इसके अंदर देखिए मोती भी लगा कर सकते हैं लेकिन जिस कलर के फ्लावर हो उसके अंदर अगर हम इस तरह का एक सरकल बनाकर मोती की तरह कंप्लीट करते हैं तो यह दिखने में बहुत ही खुबसूरत लगते हैं बागी आपकी चोईस के उपर है कि आप इसमें मोती लगा वाइट वाले फ्लावर के सेंडर में हमें इसको निकालना है इस तरह से निकालने के बाद यहीं से देखिए हम नीचे की तरफ सुई को लेंगे और इसी तरफ से उपर की तरफ यहां पर देखिए नीचे से यहीं से हम डालेंगे इस तरह से और यहीं थोड़े से गैप पर से हमें सुई को वापस उपर की तरफ जो है निकालना है तो देखे थोड़े से गैप पर से वापस निकालने के बाद सुई को हमें क्या करना है इस पर्ण को इसके बीच में बनाने के लिए मैचिंग का हम इस धागे को लेंगे और सुई के अंदर इस तरह से डालेंगे एक त 3, 4, 5, तो जितना बड़ा आपको ये सेंटर में बनाना है उतने जादा बार आपको इसके अंदर डालना होगा तो मैं इसके अंदर तोटल 15 बार डाल रहे हूं छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, यानि पंदरा बार हमने टोटल इस सुई के चारो तरफ जो है इस धागे को इस तरह से घुमा कर डाल दिया है और इस समय पर आपको हाथ को थोड़ा सा लूज ही रखना है वह ज़्यादा टाइट नहीं करना है और उसके बाद देखे अब सुई को हम उपर की तरफ जो है वापिस इस तरह से खीच कर निकाल देंगे तो उपर की तरफ देखे इस तरह से निकालेंगे तो ये जो हमने इसके अंदर डाले थे ये इस तरह से इकटज नेफर देखे अब यह दो देखे कि तरफ लेकर जाएंगे और यह देखें यह इसका सेंटर कितना परफेक्ट बनकर कंप्लीट हुआ है और दिखने में कितना खुबसूरत लगता है और जैसा मैंने कहां आपको आप चाहे तो मोती भी लगा सकते हैं अपनी चोईस के हिसाब से और धागे को नीचे लेकर जान पत्ती के इस कर्neir पर निकाला है और यह जो हमारी आगे वाली पत्ती के इस तरह से लेते वे हम इन को इहां पर यह देखें सिस तरह से तरह से निकालेंगे और आगे वाली तो यह देखिए यह फ्लावर इसमें सेट भी होता जाएगा और अपनी प्रॉपर शेप भी लेता जाएगा अब इस पत्ति के दूसरे सिरे पर हम सुई को निकालेंगे और दूसरे वाली जो हमारी आगे वाली पत्ति है उसको भी साथ में लेते वे इस तरह से जो हमें इनको आपस में स्टिश करते वे इस फ्लावर को कंप्लीट करना है तो यहां पर देखिए हमारा जो 3D एफेक्ट देने वाला बहुत ही प्यारा बहुत ही खुबसूरत सा जो ह आप चाहें तो लोगज़िए तो तो आप सकते हैं नहीं तो डेखास में भी स्टव में आपके साहरा पीस जब हमें उसको और यहाँटूरत में जो हैं हम स्टिश करते हैं टारा देखिता जो उसको वाल की वीडियो को साथ जरूर बैकरांड साथ यूज करके एक special effect दे सकते हैं इन चीजों को तो मुझे पूरी उमीद है कि आपको ये थाल पोस पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो थाल पोस का डिजाइन पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले और उसके साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस जरूर करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पर समार्त और मिलेंगे आने वाली नेक्स वीडियो में एक और बेहत ही खुपसूरत से डिजाइन के साथ तो रादे रादे जैश्री कृष्णा